आईए जानते हैं तेश भर में कैसे लोट रही है लोटेरों की नीद RBI ने आज announcement की है कि वो सरकार को 1.76 लाग क्रॉड की surplus राशी ट्रांसफर करेंगे इस पर राहुल गांदी का कहना है कि सरकार में लूट मचा रखी है CDC बात है आपके घर के लौकर में अगर savings है जो अभी फिलहाल use नहीं हो रही तो आप उसका इस्तमाल तो कर सकते हो ना Congress को ये बात हजम ही नहीं हो रही है क्योंकि उनकी सरकार में इतने बड़े रखम की सिर्फ scams हुआ करते थे भारत के इतिहास में पहली बात ऐसी मंदी आई है कि कोई जज नहीं खरीद पा रहा है कोई CBI नहीं खरीद पा रहा है राहुल गांदी कश्मीर से उल्टे पाउ लोटा दिये जाते है वाम, पंती, अलगाव, वादी, पत्थर, बास और हमारे बुद्धी जीवी बेकार बैठे है ये सब क्या है? मंदी तो है लेकिन विपक्ष में नडाल नहीं नागल US Open में Roger Federer को फर्स सेट में हरा कर सुमित नागल ने देश का दिल जीत लिया मैच, फेडरल ने जीता लेकिन उसके बाद उन्होंने सुमित नागल की काफी तारीफ की सारा देश सुमित नागल को बढ़ाईया दे रहा था और वहीं कॉंग्रेसी मुफलाई बैठे थे उनका कहना था कि राहुल गांदे की मौरल विक्टरी पे किसी को इतनी खुशी तो कभी हुई नहीं कुछ मीडिया के लोगों ने कश्मीर पर ये नहीं अफ़ा फैलाई है कि वहाँ जान बचाने वाली दवाईया अब खत्म हो गई है श्रीन अगर डिस्ट्रिक आइमिन्स्ट्रेशन को बचाओ के लिए सामने आना पड़ा और बताना पड़ा कि अभी भी लोगों के लिए 5-6 हफते की दवाईया अवेलिबल है फेक न्यूस का कोई इलाज नहीं आर्टिकल 370 हटानी का डिसिजन कुछ लोगों के लिए कड़वी दवाई जैसा ये दवा कड़वी जरूर है लेकिन इससे देश भर में अलगाववाज जैसी बिमारियों का इलाज पॉफेक्टली होगा कुछ दिनों पहले कॉंग्रेस नेता शशी धरूर ने अभी व्यक्ति की आजादी दिखाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी के तारीफ में कुछ शब्त कहे लेकिन केरिला कॉंग्रेस प्रेसिडेंट को ये बात अच्छी नहीं लगी और अब उन्होंने शशी धरूर से सफाई मांगी है इस पर धरूर के बचाओं में कुछ कॉंग्रेसी बोले कि धरूर ऐसा बयान कभी नहीं दे सकते है और जरूर उनको कोई पुष कर रहा है लेतिस अपदेट्स और नरेटिव शाने के लिए रोज शाम साथ बज़े देखी टेटेन न्यूस